Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे OBESITY के बारे में। तो हम जानेंगे डिटेल में उसके CAUSES की OBESITY होने के कारण क्या है, फिर उसके SIGN एंड SYMPTOMS और किस तरह से उसका इलाज होता है using the medicines as well as by the other techniques. तो OBESITY के जिसको हम कहते हैं मोटापा, तो मोटापा होने के कारण, लक्षण और उसका इलाज किस तरह से होता है वो हम जानेंगे ये वीडियो लेक्चर के अंदर डिटेल में। और साथ ही स्टडी करेंगे कि एंटी OBESITY ड्रग्स की जो यूज़ होती है OBESITY के TREATMENT के अंदर, उसके बारे में भी डिटेल में स्टडी करेंगे। Also we will learn about the BMI की जिसको हम कहते हैं Body Mass Index. तो शुरू करते हैं आज के लेक्चर में। Expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. तो PHARMAROCKS का मोबाइल एप्लीकेशन अब अवेलेबल है, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं PHARMAROCKS की जो एंड्रॉयड ऐप है गूगल प्ले स्टोर पे and Apple iPhone app on app store. तभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और एक्सेस करिए study material, test series and the video lecture. तो सबसे पहले समझिए व्हाट इज OBESITY. तो obesity is a complex disease involving excessive amount of body fat. Obesity में एक्चुअल में क्या होता है कि किसी भी पर्सन की बॉडी के अंदर फैट का जो अमाउंट है, कि बॉडी के अंदर फैट जो है वो एक्सेसिव अमाउंट में है और ये फैट जब एक्सेसिव अमाउंट में जमा होता है तो उसके कारण क्या होता है कि आपकी बॉडी का वेट भी इंक्रीज होता है और वो कंडीशन को हम कहते हैं OBESITY और हिंदी में उसको कहा जाता है मोटापा। तो it is a medical problem. Obesity is a one type of medical problem that increase your risk of other disease and health problems such as heart disease, diabetes, high blood pressure and certain cancer. तो OBESITY एक रीज़न बनता है दूसरे भी ऐसे मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस जैसे कि heart disease का एक CAUSES बनता है, एज वेल एज diabetes का एक रिस्क रहता है, as well as high blood pressure और साथ में देखें तो कुछ cancers. तो जब हमने cancers के बारे में डिटेल स्टडी की थी, heart disease के ऊपर वीडियो लेक्चर्स आपने अटेंड किए होंगे PHARMAROCKS के, diabetes, high blood pressure सभी के अंदर एक CAUSES हमने देखा था, एक रीज़न देखा था कि OBESITY भी एक रीज़न बनती है ये सब अलग अलग डिसीज़ के होने के लिए। तो OBESITY एक मेडिकल प्रॉब्लम है और वो उसके साथ लेकर आती है दूसरे भी कुछ डिसीज़, और उसके अंदर मेन पॉइंट यही है कि excess amount of body fat. तो जब आपकी बॉडी के अंदर एक्सेस अमाउंट के अंदर body fat जमा होता है तो उसके कारण क्या प्रोड्यूस होती है? OBESITY. और ये OBESITY के कारण मेनली हम देखें तो फैट जो है वो इंक्रीज होता है और साथ में वेट, दोनों का जो अमाउंट है वो होता है इंक्रीज के। फैट इंक्रीज हुआ और साथ ही साथ वेट इंक्रीज होता है किसी भी पर्सन का। तो obesity is defined as an excess of the body fat. तो ये है OBESITY की मेन डेफिनेशन। और OBESITY की जो डेफिनेशन को और ज़्यादा क्लियर करता है Body Mass Index की, जो एक मार्कर बनता है फॉर body fat content, कि जो BMI जो निकाला जाता है Body Mass Index, तो वो एक रेफरेंस इंडेक्स बनता है कि जिससे किसी भी पर्सन की OBESITY कौन से लेवल की है वो हम जान सकते हैं। तो BMI के जो फाइंड आउट करने का जो फॉर्मूला है, तो BMI is equal to weight in kilogram, कि आपका जो वेट है उसको किलोग्राम में लेना है और आपकी जो हाइट है उसको मीटर के अंदर कन्वर्ट करनी है। फॉर एग्जांपल किसी पर्सन की जो वेट है समझो कि 70 kg उसका वेट है और उसकी हाइट हम समझो कि 156 सेंटीमीटर है, तो उसको मीटर में हम कन्वर्ट करेंगे तो वो होगा 1.56 मीटर। बट यहाँ पे हमें करना है मीटर स्क्वायर, तो 1.56 इंटू 1.56 करेंगे तो इसका BMI कितना होगा वो हम चलो फाइंड आउट करते हैं। तो 1.56 इंटू 1.56 हमें सबसे पहले कर लेना होगा, तो जिसका हम फाइंड आउट कर लेते हैं वैल्यू कि 1.56 की सबसे पहले लिख लीजिए यहाँ पे BMI is equal to weight है पर्सन का 70 kg। अब 1.56 इंटू 1.56 हम जो है वो कर रहे हैं तो हमें जो वैल्यू मिल रही है वो है 2.43, 2.43 जितना वैल्यू हमें मिल रहा है। अब 70 बाई 2.43 हम करेंगे तो जो आंसर होगा कि 70 डिवाइडेड बाय हम करते हैं 2.43, तो हमें आंसर मिलेगा 27.67 BMI जो है वो हमें मिलेगा।
तो ये है आपका Body Mass Index कि आपकी हाइट है 1.56 मीटर, मतलब कि 156 सेंटीमीटर जितनी हाइट थी, उसको मीटर स्क्वायर आपको करना है। तो 1.56 इंटू 1.56 किया तो वो मिला हमें 2.43, उसको डिवाइडेड किया हमने आपके वेट से, तो BMI की वैल्यू हमें मिलती है 27.67। तो ये BMI के लिए इंटरप्रिटेशन के लिए एक चार्ट होता है कि जो हम नेक्स्ट स्लाइड के अंदर हम देखेंगे। तो BMI not a direct estimate of adiposity, large muscle mass. तो ये आप देखिए कि अभी जो हमने फाइंड आउट किया था 27.66 हमने फाइंड आउट किया था, 27.66, तो वो देखिए कौन से कैटेगरी में आता है, 25 से लेकर 29.9 के बीच में आती है वैल्यू। तो वो इंडिकेट करेगी कि आप ओवरवेट है, कि ना ही OBESITY है ना ही नॉर्मल है, आपका जो वेट है नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा है। तो जैसे ही आप अपना वेट रिड्यूस करके समझो कि 70 के जगह आप 65 वेट कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका BMI है वो 25 के आसपास चला जाएगा कि जो 70 बाय हमने 2.53 किया, सेम समझो कि आप 60 बाय 2.53 करेंगे तो आप आपके कैलकुलेटर के अंदर कर सकते हैं कि 65 डिवाइडेड बाय करिए आप 2.53, तो आपको जो आंसर मिलेगा वो मिलेगा अराउंड 25 के आसपास जो आपको आंसर मिलेगा। तो उसका मतलब ये हुआ कि 25.69 जितनी वैल्यू आपको मिलेगी, या फिर समझो कि 60 kg हम कर देते हैं, चलो, तो जब पर्सन का वेट हो जाएगा 60 kg और डिवाइडेड बाय 2.53 हम करते हैं तो हमें वैल्यू मिलेगी डायरेक्ट 23.71, 23.71। तो इस तरह से आपको अपना BMI जो है वो फाइंड आउट खास कर लेना चाहिए कि जिससे आप कौन से कैटेगरी में है वो आपको पता चलेगा कि आपका वेट नॉर्मल है, ओवरवेट हो आप, क्लास 1 OBESITY है, क्लास 2 या फिर क्लास 3 OBESITY. तो ये ग्राफ को अच्छे से समझते हैं, ये वाले टेबल को। तो नॉर्मल जब आपका वेट होता है तो उस वक्त BMI निकलता है 18.5 से लेकर 24.9। ओवरवेट के अंदर वो BMI होता है 25 से लेकर 29.9 जितना होता है।
क्लास वन OBESITY में वो BMI होता है थर्टी से लेकर thirty four point nine, class two obesity में थर्टी फाइव से thirty nine point nine and class three obesity या फिर एक्सट्रीम OBESITY जो हम कहते हैं उसमें पर्सन का BMI होता है ग्रेटर देन फोर्टी। और ये है BMI की फार्मूला। तो इसके अकॉर्डिंग तो आप अपना BMI खास फाइंड आउट कर सकते हैं और डिसाइड कर सकते हैं कि आप जो है वो कौन से क्लास की OBESITY में है या फिर आपका वेट ओवर वेट है या फिर आप नॉर्मल वेट है आपका। तो इस तरह से देखिए जैसे जैसे OBESITY बढ़ती जाती है तो ये है OBESITY पर्सन। अब देखिए 18.5 से 24.9 तो हमने बात की नॉर्मल। तो ये जो पर्सन का हम स्ट्रक्चर देख रहे हैं, बॉडी स्ट्रक्चर, कि वो हमें दिखता है कम्प्लीटली नॉर्मल है पर्सन। अब उससे नीचे जाता है वेट तो वो कहा जाता है अंडर वेट पर्सन। फिर 25 से 29.9 तो ओवर वेट, तो ये वाले पर्सन को आप देख सकते हैं कि थोड़ा वेट आपको एक्सेसिव दिखेगा। फिर यहाँ पे आप जो है वो OBESITY को आपको देखने को मिल सकती है। और फिर और OBESITY इंक्रीज होती है जैसे जैसे वेट जो है वो पर्सन का इंक्रीज होता है। तो ये वाला टेबल आपको अच्छे से याद रखना है कि अंडर वेट के लिए लेस देन 18.5 BMI है तो वो अंडर वेट कहा जाएगा। हेल्दी वेट है या फिर नॉर्मल तो 18.5 से लेकर 24.9, ओवर वेट की कंडीशन बनती है 25 से 29.9, OBESITY 30 पॉइंट से 39 और सीवियर OBESITY ग्रेटर देन 40। फिर वो वाला टेबल भी याद रखना है आपको, क्लास वन OBESITY, क्लास टू और क्लास थ्री में भी जो डिवाइड करते हैं वो भी टेबल अच्छे से याद रखिए। तो अब समझिए what are the main CAUSES of obesity. तो obesity is generally caused by eating too much, eating too much and moving too little throughout the day. मतलब कि पूरा दिन जो है वो आप खाना जो है वो एक्सेस अमाउंट में खाते हैं कि ईटिंग टू मच, और वो भी अनहेल्दी डाइट कि लाइक समझो कि आपके जो हैबिट ऐसी है कि जो बैड हैबिट्स जो हम कहते हैं एंड अनहेल्दी लाइफस्टाइल, ये सबसे पहला एक रीज़न है OBESITY के लिए कि लाइक एक्सेस अमाउंट में आप स्वीट है आपके फूड के अंदर, आपके डाइट के अंदर, एक्सेस अमाउंट में जंक फूड है, सामने अनहेल्दी ड्रिंक आप लेते हैं अलग अलग की जो सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह हम कहते हैं, एंड सामने आप करते हैं रेस्ट एट द होम। मतलब कि ना ही कोई एक्सरसाइज है आपकी लाइफस्टाइल के अंदर, ना ही कोई हेल्दी डाइट है और ना ही ऐसी कोई एक्टिविटीज़ है कि जिससे आपकी बॉडी का जो फैट है वो यूटिलाइज हो। तो उसके कारण क्या होगा कि एक्सेसिव फैट जो है वो जमा होता जाता है एंड उसके कारण जो है वो हम कहते हैं OBESITY का प्रोड्यूस होना। तो if you consume high amount of energy, particularly fat and sugars, but do not burn off the energy through exercise and physical activity, much of the surplus energy will be stored by the body as a fat. Simply ये कहा है ये सेंटेंस के अकॉर्डिंग टू कि जब आप कोई भी फूड लेते हैं तो उसके कारण आपको एनर्जी मिलती है। अगर समझो कि आप हाई अमाउंट के अंदर, एक्सेस अमाउंट में अंदर कोई फूड लेंगे तो हाई एनर्जी आपको मिलेगी और वो आपके बॉडी के अंदर फैट एंड शुगर कंटेनिंग जो फूड होंगे उसके कारण वो आपको एनर्जी मिलेगी। बट समझो कि आप वो एनर्जी को यूटिलाइज नहीं करते, वो कैलोरी बर्न नहीं होती आपकी, कि ना ही एक्सरसाइज है ना ही कोई फिजिकल एक्टिविटी है, तो जो सरप्लस रहती है एनर्जी कि जो यूटिलाइज ही नहीं होती वो स्टोर होती है एज अ body fat. और उसके कारण क्या होगा कि जब फैट का अमाउंट इंक्रीज होता जाएगा कि सबसे पहले स्टार्ट होगा सेंट्रल पोर्शन से, कि जो स्टमक का जो पोर्शन जो हम कहते हैं कि यहाँ पे बेली फैट जो है वो इंक्रीज होता जाता है स्टमक के रीजन के अंदर, और धीरे धीरे वो OBESITY पूरे बॉडी के अंदर फैलती जाती है और जिसके कारण हम कहते हैं पर्सन को ओबेस पर्सन या फिर OBESITY. तो CAUSES एंड कंसिक्वेंसेस हम देखें तो एक्सेसिव ईटिंग, जेनेटिक फैक्टर्स भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं कई बार, सर्टेन मेडिकेशंस, स्ट्रेस के कारण भी होता है, poor sleep and hormonal imbalance के कारण भी OBESITY होती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक्सेसिव खाना खाने से ही OBESITY होती है, बट दूसरे भी ऐसे फैक्टर्स होते हैं जैसे कि स्ट्रेस है कि आपकी लाइफस्टाइल ऐसी है कि स्ट्रेस वाली लाइफस्टाइल है, जेनेटिक्सकली आपके हेरेडिटी के अंदर ऐसा है कि फैमिली हिस्ट्री के अंदर OBESITY रही है तो वो आगे जाके OBESITY होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
आप प्रॉपर स्लीप नहीं लेते, मतलब कि अच्छे से सोना भी ज़रूरी है कि मिनिमम एट आवर की जो स्लीप साइकिल होता है हमारा, वो मिनिमम एट घंटे आपको सोना चाहिए। एंड स्ट्रेस लेवल काफ़ी रिड्यूस करना चाहिए। स्ट्रेस के कारण, हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण भी होता है OBESITY. तो उसके कंसिक्वेंसेस हम देखें कि जो रिस्क फैक्टर है तो उसके कारण पर्सन को heart disease हो सकते हैं, diabetes हो सकता है आगे जाके, किडनी रिलेटेड डिसीज़ हो सकते हैं, किडनी फेलियर हो सकता है, लीवर जो है वो फैटी हो सकता है कि जिसको हम कहते हैं फैटी लीवर, कैंसर हो सकता है एंड high blood pressure. तो ये सब है OBESITY के हम कहें तो रिस्क फैक्टर्स। OBESITY के क्या है रिस्क फैक्टर्स बनते हैं। तो OBESITY कितने टाइप की होती है? तो दो टाइप की होती है। एक तो इन्फेंसी कि जिसको हम कहते हैं childhood hyperplastic obesity, increase number of adipocytes, कि इसके अंदर क्या होता है, आपके बॉडी के अंदर एडिपोसाइट्स इंक्रीज होते हैं। और दूसरी जो OBESITY है कि एक इन्फेंसी के दौरान कि जब कोई चाइल्डहुड जो हम कहें, बचपन जो हम कहें, तो कई बार हम देखते हैं कि बचपन के अंदर आपका जो वेट है वो कई बार ज़्यादा होता है। उसका रीज़न ये होता है कि उस टाइम समझो कि एक्सरसाइज कम हो, हेल्दी डाइट आप लेते हो तो उस वक्त OBESITY होती है। बट जैसे जैसे एडल्ट होता है वो चाइल्ड, तो वो OBESITY धीरे धीरे नॉर्मल हो जाती है। तो वो OBESITY खासकर सिर्फ इन्फेंसी के दौरान होती है, चाइल्डहुड के दौरान होती है, उसको हम कहते हैं हाइपरप्लास्टिक OBESITY. दूसरी जो है वो एडल्ट के अंदर कि जिसको कहा जाता है हाइपरट्रॉफिक OBESITY, कि जिसके अंदर क्या होता है increase size of apocyte, sorry adipocytes. यहाँ पे देखिए एडिपोसाइट्स है, यहाँ पे देखिए दिस डायग्राम के अकॉर्डिंग टू ये डायग्राम के अंदर ये जो देख रहे हैं वो है एडिपोसाइट। एडिपोसाइट की जो हमारी फैट टिश्यूज होती हैं उन उसके अंदर जमा हुआ ये फैट। तो यहाँ पे देखिए एडिपोसाइट की साइज इंक्रीज हुई है, जबकि यहाँ पे उनका नंबर इंक्रीज है। उनकी साइज तो नॉर्मल है पर उनके नंबर ज़्यादा है। तो ये वाले डायग्राम है फर्स्ट कि जो हाइपरप्लास्टिक OBESITY, और यहाँ पे सेकंड में हम देखें तो एडिपोसाइट्स तो काफ़ी कम अमाउंट में है compare to the this one, but यहाँ पे क्या हुआ है देखिए सेकंड डायग्राम के अंदर एडिपोसाइट्स की जो साइज है वो इंक्रीज हुई है और वो OBESITY को हम कहते हैं हाइपरट्रॉफिक OBESITY.
फिर एक टाइप आता है उसका एक्सट्रीमली ओबेस, कि जिसके अंदर होता है increase the size and number of adipocyte and increase contents double amount of lipid as a lean person. एक ऐसी भी तीसरा टाइप बनता है कि जिसके अंदर नंबर भी ज़्यादा है एंड साइज भी ज़्यादा है, तो वो कही जाती है एक्सट्रीमली ओबेस। तो ये तीन मेन टाइप पढ़ेंगे OBESITY के। OBESITY का जेनेटिक्स के साथ क्या रिलेशनशिप है वो जानते हैं। तो इट इज़ रेयरली, बहुत रेयर केस में ऐसा होता है, बट काफ़ी फैमिली हिस्ट्री के अंदर ऐसा देखने को मिलता है। ने obesity occurs in families according to clear inheritance pattern caused by change in a single gene. The most common implicated gene is MC4R, which encode the melanocortin 4 receptor. तो ये जो जीन है उसका पूरा नाम आप समझिए, M for melano, C for cortin and for और आर फॉर है रिसेप्टर। तो ये जीन के चेंजेस के कारण, changes in M C four R that diminish its function are found a small fraction of obese people in various ethnic group. तो ये जो जीन है वो रिस्पॉन्सिबल बनता है जो OBESITY के लिए। तो ये MCQ के लिए आपको खास याद रखना है कि कौन सा जीन रिस्पॉन्सिबल बनता है OBESITY के लिए। तो ये एम सी फोर आर जो जीन है जिसको मेलानोकॉर्टिन फॉर रिसेप्टर हम कहते हैं, वो रिस्पॉन्सिबल बनता है OBESITY के लिए। अब OBESITY के कॉम्प्लिकेशंस जो ऑलरेडी हमने देखे, तो OBESITY के कारण पर्सन को हो सकता है टाइप टू diabetes हो सकता है, heart disease हो सकती है, high blood pressure हो सकता है, सर्टेन कैंसर जैसे कि ब्रेस्ट कैंसर है, कॉलोन कैंसर का खतरा रहता है, एंडोमेट्रियल कैंसर का खतरा रहता है, स्ट्रोक हो सकता है, गैल ब्लेडर के डिसीज़ हो सकते हैं, फैटी लिवर डिसीज़ हो सकता है एंड हाई कोलेस्टेरॉल। और जब ये सब प्रॉब्लम होता है तो कोरोनरी heart disease का एक रिस्क रहता है, कैंसर है, diabetes है, high blood pressure, gout, infertility एक प्रॉब्लम है। ये खास आप फोकस करिए कि जो इनफर्टिलिटी का जो प्रॉब्लम है वो हो सकता है, स्लीप एपनिया हो सकता है, quality of life, arthritis and gallstone. तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस होते हैं OBESITY के कारण।
तो OBESITY को प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है? तो सबसे पहले तो ज़रूरी है एक्सरसाइज, कि रेगुलर आपके लाइफस्टाइल के अंदर एक्सरसाइज होनी चाहिए, वॉकिंग होना चाहिए। कि आप समझो कि एक्सरसाइज नहीं कर पाते तो आप वॉकिंग कर सकते हैं, वो भी एक एक्सरसाइज हो गई। रनिंग कर सकते हैं, साइकिलिंग कर सकते हैं, तो ये सब भी एक आपके लिए एक्सरसाइज है। समझो कि आप कहीं आपके घर से मार्केट वगैरह थोड़ा नज़दीक है तो आप व्हीकल को यूज़ ना करें और जो है वो डायरेक्टली आप पैदल चल के भी जा सकते हैं कि जो भी आपको कुछ नज़दीक से कोई चीज़ लेनी है तो आप व्हीकल को प्रीफर ना करें और चल के भी जा सकते हैं कि जिससे भी आपका थोड़ा बहुत एक्सरसाइज हो जाएगा। फिर कई बार हम जो लिफ्ट वगैरह यूज़ करते हैं तो लिफ्ट के बजाय समझो कि आप स्टेप्स प्रेफर करोगे तो उससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो ये है कि बहुत सारे अलग-अलग वे से एक्सरसाइज हो सकती है। फिर हेल्दी ईटिंग, कि जितना हो सके आप हेल्दी डाइट लेते हैं कि वेजिटेबल्स, फ्रूट्स वगैरह आपके डाइट में अच्छे हैं एंड जो फैटी जो खुराक होता है वो आपके डाइट के अंदर कम हो, कि जो एक्सेसिव फैट कंटेनिंग है, एक्सेसिव ऑयली कंटेनिंग है कि जिसके कारण कोलेस्ट्रॉल जो है वो इंक्रीज़ हो सकता है, फैट इंक्रीज़ हो सकता है, ऐसे खाने से जो है दूर रहना चाहिए या फिर उसको कम अमाउंट के अंदर यूज़ करना चाहिए। फिर तीसरी एडवाइस है PREVENTION के अंदर कि मॉनिटर करना चाहिए रेगुलरली बॉडी वेट की। जो भी पर्सन को ऐसा लगता है कि थोड़ा OBESITY की ओर जा रहे हैं तो रेगुलरली आप आपका बॉडी वेट चेक करते रहोगे तो उससे फ़ायदा क्या होगा कि आप बीएमआई कैलकुलेट करके आपको नॉर्मल की रेंज में रख सकते हैं। फिर लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन खास ज़रूरी है कि आपकी लाइफस्टाइल के अंदर फ्रीक्वेंट मील्स, हेल्दी डाइट, फिर स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो, आप वॉकिंग करते हैं ओपन एयर के अंदर, एंड डेली रेजिम, मतलब कि आपका जो साइकिल है कि आप मॉर्निंग में कितने बजे उठते हैं, फिर कितने बजे आप ब्रेकफास्ट करते हैं, कितने बजे आपका लंच होता है, और शाम को फिर आप लाइट ब्रेकफास्ट करते हैं या फिर कितने बजे आप डिनर करते हैं, and what is your sleeping time. तो जब आपकी बायोलॉजिकल क्लॉक प्रॉपर होगी तो उसके कारण भी कोई OBESITY का प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। तो ये walk in open air, sports activity, take proper sleep, minimum eight hour की स्लीप जो है वो आपको लेनी चाहिए, and reduce the stress level. तो स्ट्रेस लेवल जैसे ही रिड्यूस हो जाएगा ऑटोमेटिकली OBESITY का भी प्रॉब्लम धीरे धीरे कम होता जाएगा।
तो TREATMENT कैसे होती है कि PREVENTION तो है बट सामने TREATMENT, तो TREATMENT के लिए जो दूसरे रेमेडीज है कि जो एक्सरसाइज करता है पर्सन, डाइट मॉडिफिकेशन करता है, तो वो सब तो है ही। उसके अलावा जो दूसरे ऑप्शंस हम यहाँ पे सीखेंगे कि एक तो सर्जरी का ऑप्शन बनता है कि सर्जरी करके जो एक्सेसिव फैट है वो रिमूव कर दिया जाता है। फिर मेडिकेशंस के अंदर हम देखें तो फार्माकोथेरापी की जिसके अंदर अलग-अलग एंटी OBESITY ड्रग का ऑप्शन रहता है, एंटी OBESITY ड्रग्स। ये ड्रग्स कब यूज़फुल बनती है कि जब BMI होता है ग्रेटर देन और इक्वल टू 27 और ग्रेटर देन और इक्वल टू 30 विदाउट कोमॉर्बिडिटीज़। और सर्जरी कब पॉसिबल है कि जब BMI 35 या फिर 40 के आसपास हो तो उस वक्त सर्जरी का ऑप्शन, एंड 25 और उससे इक्विवेलेंट टू लाइक 25 से लेकर 27, 28 के आसपास आपका BMI है तो उस वक्त आप जो है वो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से कि जैसे कि healthy diet, physical activity, exercise, behaviour modification, उससे भी OBESITY का इलाज हो जाता है। तो ये तीन ऑप्शन है कि जब काफ़ी ओबेस पर्सन है तो सर्जरी भी करवाते हैं लोग कि जिससे एक्सेसिव body fat जो है वो रिमूव करवाते हैं। फिर समझे कि BMI नीचे आ जाता है 27-30 के आसपास तो एंटी OBESITY ड्रग्स, और फिर समझे कि BMI 25, 27, 28 के आसपास है तो उस वक्त एंटी OBESITY MEDICINES लेने की ज़रूरत नहीं है, ओनली लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, एक्सरसाइज वगैरह से भी वेट जो है वो रिड्यूस हो जाएगा और ऑटोमेटिकली BMI आपका फिर हो जाएगा नॉर्मल। तो मेडिकेशंस में हम देखें तो हमारे पास जो MEDICINES का ऑप्शन है कि जिसको हम कहते हैं एंटी OBESITY ड्रग्स, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ऑर्लिस्टेट है कि जो पैंक्रिएटिक लाइपेज इनहिबिटर कहा जाता है, सिबुट्रामाइन है कि जो सेरोटोनिन नॉरएपिनेफ्रिन रीअपटेक इनहिबिटर है, रिमोनाबंट है कि जो कैनाबिनॉइड्स टाइप 1 रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है, लॉर्केसेरिन कि जून 2012 में अप्रूवल हुई थी, फिर फेंटरमाइन एंड टोपिरामेट कि ये जुलाई 2012 के अंदर अप्रूवल हुआ था ये कॉम्बिनेशन, फिर नाल्ट्रेक्सोन एंड बुप्रोपियोन सितंबर 2014 एंड लाइराग्लूटाइड की जो दिसंबर 2014 के अंदर अप्रूवल हुआ था for the TREATMENT of OBESITY. तो ये मेडिकेशंस हमारे पास ऑप्शंस रहते हैं टू ट्रीट द OBESITY. तो सभी के बारे में जानते हैं कि ऑर्लिस्टेट, तो ऑर्लिस्टेट स्ट्रेप्टोमाइसिस टॉक्सीट्राइसिनी में से डेवलप होता है। उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हम देखें तो लाइपेज इनहिबिटर ड्रग है और उसका जो डोज है वहाँ पे हम देख सकते हैं कि 120 ट्वेंटी एम जी के टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं। और यहाँ पे हम सिप्ला का एक ब्रांड देख सकते हैं ऑर्लिस्टेट, और ये रहते हैं R X only, prescription based medications रहती है and virtually all excreted in faeces. उसकी जो फार्माकोकाइनेटिक हम देखें तो फीसिस के थ्रू उसका एक्सक्रीशन होता है एंड डोज रहता है 120 twenty M G three times a day, मतलब कि पेशेंट थ्री टाइम्स लेता है ये मेडिकेशन को। And malabsorption of dietary fat, flatus with discharge, faecal urgency, fatty oil stool and increase defecation and fat soluble vitamin D and E and vitamin and beta carotene का इंटरेक्शंस होता है। तो ये सब उसके एडवर्स ड्रग रिएक्शन से ऑर्लिस्टेट के। तो ऑर्लिस्टेट के जो एडीआर हम देखें, एडीआर मतलब कि एडवर्स ड्रग रिएक्शन, दूसरे वर्ड में हम कहें तो उसके सिंपली साइड इफेक्ट्स। तो एक ऑर्लिस्टेट है। नेक्स्ट है सिबुट्रामाइन की जो inhibit the reuptake of serotonin, norepinephrine at hypothalamic site, increase the level of these substances, enhance satiety and reduction in waist circumference. ये मेडिकेशन किस तरह से काम करती है तो रिडक्शन करती है वेस्ट सरकमफेरेंस को, और इस तरह से वो आपका body fat जो है वो रिड्यूस करती है, डिक्रीज करती है plasma TG and VLDL and increase in HDL, जिसके कारण क्या होगा कि पर्सन का जो वेट है वो रिड्यूस होता है और उसका डोज रहता है पाँच से लेकर फिफ्टीन एम जी पर डे। उसके एडवर्स ड्रग रिएक्शंस हम देखें तो ड्राई माउथ के कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, constipation, insomnia, increase blood pressure and increase heart rate, ये सब कॉम्प्लिकेशंस जो है वो होते। तो प्रॉपर मेडिकल जो प्रैक्टिशनर के एडवाइस के साथ ही, फिजिशियन के एडवाइस के साथ ही उसको यूज़ करना चाहिए and R X only prescription based रहेगा ये सिबुट्रामाइन। तीसरा एक ऑप्शन है लॉर्केसेरिन की जो selective five H T two C receptor agonist drug है। उसकी मैकेनिज्म देखें तो रिड्यूस करता है food intake through pro opio melanocortin, उसका जो डोज हम देखें तो टेन एम जी का ये टैबलेट हम देख सकते हैं कि जो two times a day patient लेता है। बलून ट्रायल में देखा गया तो वो 3.6 परसेंट जो है वो वेट लॉस करवाता है। No difference in the development of valvulopathy between the drug treated and placebo treated participant at one year. उसके एडवर्स ड्रग रिएक्शन हम देखें तो हेडेक हो सकता है, डिजीनेस, नोजिया वगैरह के कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। फिर फेंटरमाइन एंड टोपिरामेट के जो कॉम्बिनेशन है कि अप्रूवल हुआ एफडीए द्वारा 2012 में, उसके मैकेनिज्म कंप्लीटली अंडरस्टैंड नहीं है, बट जो ट्रायल्स के अकॉर्डिंग टू उसका जो वेट लॉस है 9.3 परसेंट एंड 8.6 परसेंट जितने रिस्पेक्टिवली हमें देखने को मिले। कॉम्बिनेशन में हम देखें तो डोज 50 M G slash ninety M G की जो फेंटरमाइन है वो रहेगा 15 एम जी की स्ट्रेंथ में और टी पी एम मतलब कि टॉपिरामेट रहेगा 90 एम जी वंस अ डे। तो ये कॉम्बिनेशन को यूज़ करके कि यहाँ पे जो टैबलेट्स हैं वो 3.75 M G slash twenty three M G की स्ट्रेंथ में है। जानते हैं उसके एडवर्स ड्रग रिएक्शंस तो पैरेस्थेसियस हो सकता है, ड्राई माउथ हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन, इंसोमनिया जैसे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, और डिस्गुसिया हो सकता है, डिक्रीज इन टेस्ट सेंसिटिविटी जिसको हम कहते हैं कि जो टेस्ट सेंसिटिविटी कई बार जो है वो डिक्रीज होती है due to the side effect of a this combination. तो एमसीक्यू की जो प्रिपरेशंस कर रहे हैं स्टूडेंट्स उसके लिए ये सभी पॉइंट बनेंगे काफ़ी आईएमपी। फिर एक कॉम्बिनेशन है नाल्ट्रिक्सोन एंड बुप्रोपियन का कि combine to dampen motivation that food and bring dopamine effect and the pleasure of eating, कि जिसको हम कहते हैं ओपियोइड इफेक्ट। तो ये क्या करता है, in randomize double blind placebo control trial 1742 enrolled participants have reduced the weight about 6.1%, मतलब कि अराउंड 1700 जैसे पार्टिसिपेंट्स पर जब रिसर्च किया गया, स्टडी की गई, तो उनके ऊपर उनका जो वेट लॉस था वो एटलीस्ट 6.1% मिला था ड्यू टू दिस कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि thirty two M G slash three sixty का कॉम्बिनेशन रहता है, तो उसी अकॉर्डिंग हम देखें तो eight M G and ninety M G का कॉम्बिनेशन वाला ये हम मार्केटेड फार्मूलेशन उसका देख सकते हैं।
तो रेशियो सेम रहेगा कि 890 या फिर 32 360 वाला जो रेशियो है उसी रेशियो में उसके जो डोजेस है वो रिड्यूस भी होते हैं एज वेल एज इंक्रीज भी होते हैं, बट मैक्सिमम 32 360 ये मेन कॉम्बिनेशन है। एडवर्स ड्रग रिएक्शंस हम देखें तो नोजिया, हेडेक, डिजीनेस वगैरह होता है, वॉमिटिंग एंड ड्राई माउथ भी उसके साइड इफेक्ट है। फिर है लायराग्लूटाइड की जो G L P one receptor agonist है कि जो diabetes के TREATMENT में भी यूज़ होता है and weight loss effect via hypothalamic neural activation causing appetite suppression. Appetite suppression करता है और वो G L P one receptor agonist हम कहते हैं कि glucagon like peptide one receptor agonist and obesity and pre diabetic trial 9.2% weight loss देखने को मिला और ये जो है वो इंजेक्ट किया जाता है सबक्यूटेनियसली 3 एम जी वंस डेली की। यहाँ पे आप जो भी डोज पर्सन को लेना है वो एडजस्ट करके सबक्यूटेनियस इंजेक्शन ले सकता है। और यहाँ पे, अ, प्री फिल पेन अवेलेबल होती है कि जिससे सबक्यूटेनियस इंजेक्शन जो है वो पर्सन ले सकता है। और उसके साइड इफेक्ट के तौर पे नोजिया होता है, vomiting, change in bowel habits and acute pancreatitis हो सकता है। फिर एक प्रोडक्ट है प्लेनिटी कि जो है क्रिएट किया है by Boston Biotech company and it is a hydrogel capsule made with a proprietary blend of cellulose and a citric acid. कि ये प्रोडक्ट जो है उसके अंदर कॉम्बिनेशन होता है सेल्यूलोज एंड साइट्रिक एसिड का। और the first from of F D A Plenity has been approval for use in people with body mass index between 25 to 40। दूसरा मेडिकेशन हम देखें तो सेटेलिस्टेट है कि जो इनहिबिट करती है पैंक्रिएटिक लाइपेस को and it is a drug design to treat obesity. और ये भी रहेगा प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड सेटेलिस्टेट कैप्सूल्स आपको याद रखनी है and it acts in the same way as the older drug orlistat by inhibiting pancreatic lipase and enzyme breakdown triglyceride in the intestine. कि ये क्या करता है, पैंक्रिएटिक लाइपेस को इनहिबिट करता है और ये वो एंजाइम है कि जो ब्रेकडाउन करता है ट्राइग्लिसराइड को इन इंटेस्टाइन। और उसकी साइड इफेक्ट्स हम देखें तो such as oily loose stool, faecal incontinence, frequent bowel movement and flatulence वगैरह उसके साइड इफेक्ट है। तो ये एक ऑप्शन है सेटिलिस्टेट का, तो ये भी रहेगा आर एक्स ओनली। तो ये सब है MEDICINES की जो यूज़ होती है इन TREATMENT ऑफ OBESITY.
So thank you for watching. ज़रूर से वीडियो को लाइक करिए, ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best.